हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं लेके आ गया हूँ 4925 मशीन, ठीक है। तो ये जो एडवांस मशीन है, इसमें कैसे आपको फ़ोटो कॉपी करना है, duplex फ़ोटो कॉपी करना है, वो सब मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये ऊपर का यूनिट जो है एडीएफ यूनिट कहलाता है, ये ऑप्शनल होता है, अगर लगा है तो इसका भी ऑपरेटिंग बताएंगे। और वीडियो शुरू कर रहा हूँ और मैं जो है इसमें आपको आधार वगैरह सब बताऊंगा, ठीक है। तो कॉपी का पहले मैं बता देता हूँ कॉपी कैसे होती है, ठीक है। कॉपी पे टच करेंगे और देखिए कॉपी पे टच करने के बाद एक पेज यहाँ पे आप लगा देंगे, ठीक है। और जो भी लिखा हुआ रहेगा वो नीचे रहेगा, ठीक है, ठीक है। और इसके बाद आप नंबर ऑफ की आ, कितनी कॉपी चाहिए वो यहाँ प्रेस करके आप जितना लिख सकते हैं, फोर डिजिट ये उठा लेता है, ठीक है। तो आप आराम से फोर डिजिट में फ़ोटो कॉपी कर सकते हैं। एक बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा ही, तो आप स्टार्ट कर सकते हैं, एक दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्टार्ट दबाएंगे, नीचे आपकी फ़ोटोकॉपी निकल आएगी, ठीक है, इस तरह। और इसके बाद जो है आप जो है ऊपर से भी मैं फ़ोटोकॉपी आपको करना दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखिए फ़ोटोकॉपी कितना अच्छा आया है। तो अब ये तो हो गया ग्लास, जिसने एडीएफ वगैरह नहीं लगवाया है तो वो नीचे से करेगा, ठीक है। उसके बाद अब आपको यही चीज़ ऊपर से करना है, इसको बोलते हैं एडीएफ यूनिट या duplex यूनिट। तो लिखा हुआ ऊपर रहेगा, ठीक है, ये चीज़ जो है ऊपर रहेगी, नहीं तो आप नीचे कर देंगे तो वाइट पेज आपका निकलेगा, ठीक है। तो इस तरह से रख के, और ये देखिए ग्रीन लाइट जल जाएगी और एक बीप की आवाज़ भी आएगी। तो फिर आपको इस नंबर ऑफ कॉपी जितना करना कर लीजिए, एक तो रहेगा, और स्टार्ट दबा दीजिए, ठीक है। जैसे आप स्टार्ट दबाएंगे ये पेज खींच लेगा और नीचे आपका पेज छोड़ देगा यहाँ पे, तो ये आपका ओरिजिनल होगा और फोटो कॉपी फिर आपकी यहाँ नीचे आ जाएगी, देखिए, ठीक है। तो इस तरह से आपकी फोटो कॉपी आ गई, ठीक है, ये रही और ये रही, ठीक है। अब आप जो है आराम से नीचे से प्लेटन ग्लास जिसको बोलते हैं या ग्लास बोलते हैं, और एडीएफ से फोटोकॉपी नॉर्मल कर सकते हैं। अब मैं आपको एक साइड में ए लिख दिया हूँ, एक साइड में ए लिखा हुआ है। तो टू साइड फोटोकॉपी कैसे करते हैं, टू साइड या बोथ साइड duplex कॉपी, ठीक है, इसी को ही बोलते। तो आप इसको आराम से रख दीजिए ऐसे ग्लास पे, दोनों तरफ सटा के रखना चाहिए। तो पेपर आराम से रखे जैसे मैंने रखा। ये आपको ऑप्शन यूज़ करना है टू साइड का, ठीक है। ये टू साइड में जाएंगे और ये टू साइड टू साइड लिखा है, इसको सिलेक्ट कर लेना है और ओके करना है। ओके करने के बाद आपको नंबर आपको जितनी कॉपीज चाहिए वो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप सीधा स्टार्ट दबा सकते हैं, ठीक है। स्टार्ट जैसे ही दबाएंगे वो स्कैन करेगा, ठीक है, स्कैन करेगा बट कॉपी नहीं देगा। यहाँ पे देखिए लिखा है बस, यहाँ पे आ जाएगा चेंज करने के लिए। तो आप उसी जगह पे उसी तरह पेपर आराम से रख दें, ठीक है।
जैसे आप रखेंगे उसके बाद आप फिर से स्टार्ट प्रेस करेंगे, ठीक है। नॉर्मली ये ऑप्शन जो होता है, जैसे रजिस्टर वगैरह है, कॉपी वगैरह है, तो उसके लिए बहुत बढ़िया रहता है। जब तक आप करना हो स्कैन करके स्टार्ट स्टार्ट करते रहिए, उसके बाद जब हो जाए तो ये वाला प्रेस कर दीजिए स्टार्ट कॉपीज, ठीक है। तो ये फटाफट कॉपी टू साइड निकालेगा आपकी। देखिए पेपर नीचे पकड़ना नहीं है आपको, ऑटोमेटिक मशीन बाहर करेगी एक बार पेपर और फिर अंदर ले लेगी। देखिए तो फिर जो है ये फोटोकॉपी आपकी निकल जाएगी, ठीक है। और एक रिक्वेस्ट और भी है आपसे कि आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। वीडियो आप देखते हैं बट आप लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हैं। ये देखिए टू साइड फोटोकॉपी आ गया है, ठीक है। अब इसके बाद आपको मैं अब एक आधार की फोटोकॉपी कैसे होती है वो भी मैं आपको बताऊंगा, बट ऊपर से भी देख लीजिए कैसे करते हैं, ठीक है। अभी तो आपने ग्लासेस देखा, जिसके पास एडीएफ यूनिट नहीं लिया है जिसने, और जिसने ये लिया है तो इसका भी तो यूज़ बताना है। तो इसका यूज़ ये है कि पेपर आप उल्टा सीधा कैसे भी लगाएं, क्योंकि दोनों साइड लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए ये देखिए ये टू साइड का ऑप्शन है, इसको सिलेक्ट करना है, और ये टू साइड जो मैंने पहले भी बता रखा, तो ऑप्शन वही यूज़ करना है आपको, ठीक है। और उसके बाद स्टार्ट कर दे, ओके करके स्टार्ट कर दीजिए। नंबर ऑफ कॉपीज जो दबाना आप दबाइए, एक तो रहेगा ही, ठीक है। और स्टार्ट कर दीजिए। स्टार्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक ये पेज आगे पीछे कर लेगा, एडीएफ यूनिट का यही काम ही है, ठीक है। तो ये आगे पीछे करके ओरिजिनल आपका ऊपर रह गया, ठीक है। अब फोटोकॉपी जो है नीचे आ रही है, फिर इसको पकड़ना नहीं है आपको, ठीक है। ये अपने आप पेज आएगा और एक बार बाहर आएगा, फिर से अंदर जाके और प्रिंट होके बाहर आ जाएगा। इस तरह से ये आपका duplex कॉपी या टू साइड कॉपी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, ये दोनों साइड प्रिंट करके आपको दे देगा। तो इसमें क्या है, आपके 150 जितने भी पेज हैं एक साथ में लगा दीजिए, स्टेपलर पिन हटा के। और अगर स्टेपलर पिन नहीं हटा सकते तो नीचे ग्लास से करिए, जो इससे पहले मैंने बताया था, ठीक है। एक एक करके यहाँ पे आप आराम से पूरा एडीएफ पे रख सकते हैं और स्टेपलर पिन वगैरह हटा के, ठीक है। तो ये कर सकते हैं। और फिर होम पे आ गए। अब मैं आपको स्कैन करना बताता हूँ, ठीक है। स्कैन करने के लिए आप स्कैन पे जाना है, होम पे जाने के बाद स्कैन पे, जैसे मैंने अभी आए अभी टच किया उस तरह करने के बाद आप जहाँ जहाँ से आप फोटो कॉपी कर सकते हैं वहाँ वहाँ से आप स्कैन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं पहले फिर से ग्लास से बताता हूँ। एड्रेस बुक में जाना है, ये देखिए जिस नाम का फोल्डर शेयर किया गया है वो फोल्डर इसमें आ गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप स्कैन करने के लिए इसको चूज़ करेंगे और ओके करेंगे, ठीक है। और जितने भी नाम रहेंगे आप उन सबको कर सकते हैं, या एक साथ में सबको भी भेज सकते हैं। जितने लोगों को सिलेक्ट करेंगे, जितने नाम इस पे रहेंगे सबको आप एक साथ में भी भेज सकते हैं। और स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। और स्टार्ट करने के बाद ये स्कैन हो गया ग्लास पे, ठीक है। अब ये आपको और है तो और कर सकते हैं, देखिए, ठीक है। दू, दूसरी साइड भी है तो इसको दूसरी साइड पलटना पड़ेगा यहाँ पे और फिर से स्कैन करना पड़ेगा, स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह आपका जो रजिस्टर है, कॉपी है, वो वो आप एक एक करके स्कैन कर सकते हैं। और जब सब हो गया सब तो सेंड का ऑप्शन ये है, ठीक है, ये सेंड का ऑप्शन है, आप इसको यूज़ करके सेंड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे सेंड होगा आप यहाँ से चेक भी कर सकते हैं, स्टेटस मॉनिटर पे जाके आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। स्टेटस मॉनिटर पे जाना है आपको और आपको चेक करना स्टेटस मॉनिटर, मतलब बार बार आपको सिस्टम पे जाने की ज़रूरत नहीं, आप यहीं से चेक कर सकते हैं गया कि नहीं गया है। तो आप इसको टच करेंगे, इसके बाद आपको कॉल लॉग लॉग पे जाना, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ओके ओके आ गया, मीन्स चला गया। अगर एनजी आ रहा है तो इसका मतलब आपका नेटवर्क में कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। नेटवर्क में या तो आपका केबल हिला है, आपका नेट आ, आ, जो नेटवर्क कनेक्शन है वो कुछ दिक्कत कर रहा है, ठीक है। अब देखिए ऊपर ऊपर भी ऐसे ही है, आप जैसे मैंने पहले ही बताया कि फोटोकॉपी जहाँ जहाँ से कर सकते हैं वहाँ वहाँ से ये भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको भी आप आराम से पेपर ऊपर लगा दिया, इसमें तो दोनों साइड है तो आगे पीछे या ऊपर नीचे करने का कोई वो इशू नहीं है क्योंकि दोनों साइड ही आएगा। तो फिर से वही होम पे जाके आप, या सेटिंग लगी है तो ऐड में जाके, एड्रेस बुक में जाके अपने नाम को सिलेक्ट कर लें, ठीक है। और उसके बाद जो है आप स्टार्ट प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको बाय the वे ये ऊपर ऑप्शन है, इसमें आपको कुछ काम का चीज़ नहीं मिलेगा। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि पीडीएफ कहाँ से करना है, ठीक है। पीडीएफ है, टिफ है, जेपीजी है, वो आपको कहाँ से करना है। तो आप ये सिलेक्ट कर लेंगे, ओके करेंगे और देखिए यहाँ पे सारे ऑप्शन दे रखे हैं, कितना डीपीआई है, ठीक है, जेपीजी है, हाँ, और ये सारी टू साइडेड है। आपको जो ऑप्शन लगता है आप उस हिसाब से देखिए, जेपीजी, टिफ वगैरह सब है इसमें, आप जो सिलेक्ट करना चाहें उसको आप कर सकते हैं। तो इस तरह से आप जो है स्कैन कर सकते हैं हर फॉर्मेट में जो भी आपको चाहिए। इस तरह की ये सेटिंग है जो आप करना चाहें कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और ये आप फिर स्टार्ट कर दीजिए। टू साइड करना है तो टू साइड कर सकते हैं, नहीं करना है तो आप नहीं करें, कोई इशू नहीं, ठीक है। और स्टार्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिक पेज लेगा टू साइड, ये देखिए, और ये सेंड भी कर देगा। एडीएफ पे आपको सेंड करने की ज़रूरत नहीं होती, वो ऑटोमेटिक करके और सेंड कर लेता है, ठीक है। देखिए चेक करेंगे तो ओके आ जाएगा, ठीक है। और ये लॉक पे जाएंगे, देखिए ओके आ गया, टाइम वगैरह भी <clears throat> उसने सब दिखा दिया है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ एक और ऑप्शन इसका जो आपको बहुत काम आएगा, ठीक है। ऐसे तो इसमें बहुत सारे फीचर हैं, बट मैं बेसिक चीज़ें ही आपको बता रहा हूँ। फिर भी आपका कोई रिक्वायरमेंट होगा तो आप बताइएगा, मैं बता बना के रख बता दूंगा वीडियो, ठीक है। कॉपी पे गए और ऑप्शन पे गए। अब ये है आधार कैसे फोटो कॉपी करना है, ठीक है। तो फोर्थ पेज पे आपको जाना है। फोर्थ पेज पे आपको मिलेगा आईडी कार्ड, ठीक है। आईडी कार्ड का जो ऑप्शन होगा वही आपका आधार कार्ड का ऑप्शन है, ठीक है। ये देखिए, ये आपको यहाँ पे नज़र आएगा, ठीक है। और ये जैसे आपको दिखाया है कि पेज इस तरह से आएगा, ठीक है, फोटोकॉपी इस तरह, और रखना आपको इसी तरह एक ही जगह पे रखना, बदलना नहीं है जगह, ठीक है। तो मैं ए और बी लिख लिया हूँ क्योंकि किसी का आधार मैं दिखाना नहीं चाहता, ठीक है। तो आधार के साइज का लगभग रख दिया है। आपको इस तरह से फीचर समझ में आ जाएगा। स्टार्ट करेंगे और ये ऑटोमेटिक स्कैन करेगा, पेज नहीं निकलेगा, टेंशन नहीं लेना आपको। और फिर से ये पेज चेंज पलटने के लिए कहेगा तो आप उसी जगह पे पलट दीजिए। और अगर आपको पेज के बीचों बीच में चाहिए तो थोड़ा सा राइट साइड में इसको खिसका के रखेंगे तो बीच में आ जाएगा, ठीक है। और फिर हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है आधार का फोटोकॉपी आगे पीछे का एक ही पेज पे और भी फ्रंट पे आ जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं कैसा आया है। ये देखिए आपके सामने ही है, लाइव वीडियो है, ये देखिए, ठीक है, ये आ गया। तो ये साइड में आएगा क्योंकि मैंने साइड में रखा, थोड़ा सा अगर राइट साइड में बढ़ा के रखेंगे तो ये बीच में भी आएगा। जिस तरह से आपको चाहिए उस तरह से अपने हिसाब से रख के आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस मॉडल में आपने ऑपरेटिंग सीख लिया है और ऐसे टच जिस भी मशीन में लगे हैं सेम ऑपरेटिंग है, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि मैंने इस मॉडल का बताया तो इसी में काम करेगा। इस प्रकार का टच पैनल किसी में भी लगा है, कलर मशीन हो या ब्लैक एंड व्हाइट, सब में काम करेगा, ठीक है। और ये लाइट डार्क की सेटिंग है जो आप कर सकते हैं, वैसे इसकी जरूरत पड़ती नहीं है, ठीक है। फिर भी अगर कुछ क्वारी हो तो आप मुझे व्हाट कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। ये बहुत सारे ऑप्शन हैं इसमें, आप जैसे इमेज है आपका या फोटो है तो आप इस ऑप्शन को यूज़ करके भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और वीडियो लाइक ज़रूर करें, एक बार फिर मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.